Hello dear students and parents, स्वागत है आप सभी का NEET SHASTRA पर। मैं हूं doctor Prateek Singh. NEET MBBS counselling MCC की अगर हम बात कर लें तो सीट मैट्रिक्स कल जो है वो रिलीज हो गई थी। सीट मैट्रिक्स के आते ही कई स्टूडेंट्स का सबसे पहला सवाल यही था कि सर कितनी एमबीबीएस की सीट्स इंक्रीज हुई हैं ऑल ओवर इंडिया में। अब मैं एक चीज़ बस आपको बच्चों पहले बता दूं कि सीट्स का इंक्रीमेंट जो होता है एमसीसी की सीट मैट्रिक्स में वो हर राउंड में चलता है। मतलब राउंड वन में कुछ कॉलेजेस ऐड हुए, राउंड टू में भी कुछ कॉलेजेस ऐड होंगे और राउंड थ्री में भी हो सकता है कुछ कॉलेजेस ऐड हों, क्योंकि जो न्यू मेडिकल कॉलेजेस हैं उनको एनएमसी जो है वो रिकॉग्नाइज करता है, डी रिकॉग्नाइज करता है, लेटर ऑफ परमिशन देता है। तो वो एक पूरा प्रोसेस जो है वो तीन चार बार का प्रोसेस होता है, कई बार उससे ज़्यादा टाइम भी लगता है। अगर बहुत ज़्यादा समय लग जाता है तो फिर वो कॉलेज नेक्स्ट ईयर के लिए पोस्टपोन हो जाता है। अभी तक में यूपी के सात मेडिकल कॉलेजेस आ चुके हैं, सबके बारे में मैं और डिटेल में मैंने बताया, सबको बताया है। बाकी मेडिकल कॉलेजेस के लिए भी एक छोटी सी अपडेट देता हूँ कि जल्द ही वो कॉलेज जो है वो ऐड हो जाएंगे। मेरे तरफ से तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है, फॉर श्योर है। मैं शुरू से मैं यही बोला हूँ, मैं अपनी बात पे अभी भी टिका हुआ हूँ। यहाँ पे सीट मैट्रिक्स जो मैं लेके आया हूँ ये आपके ऑल इंडिया के कॉलेजेस और सेंट्रल के कॉलेजेस, मतलब ऑल इंडिया में जो आपके नॉर्मल सीट्स हैं, ठीक है, फिफ्टीन परसेंट ए I Q की और हंड्रेड परसेंट जो सेंट्रल और एम्स की सीट्स हैं उन सबका कैटेगरी वाइज टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री और टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का डिटेल में कंपैरिजन कि एग्जैक्टली कितनी सीट्स बढ़ी हैं। कॉलेजेस की बात कर लें कि कितने कॉलेजेस अभी तक में आए हैं, तो ये टोटल हो रहे हैं आपके सेवनटीन मेडिकल कॉलेजेस। सबसे पहले देख लो कि इस साल पिछले साल से कंपैरिजन में सेवनटीन मेडिकल कॉलेजेस इंक्रीज हुए हैं। कहाँ कहाँ पे मेडिकल कॉलेजेस, एक आपका आसाम में है जो लास्ट ईयर भी इसके लिए एलओपी का बहुत अगर से बहुत ज़्यादा इशू हुआ था, ये लग रहा था कि ऐड हो जाएगा, लेकिन लास्ट ईयर ऐड नहीं हो पाया था, फाइनली सर ऐड हो गया है, ठीक है। तिनसुकिया मेडिकल कॉलेज आसाम में। इसके बाद फिर आपके उड़ीसा में एक मेडिकल कॉलेज है। उत्तर प्रदेश के आपको मेडिकल कॉलेज दिखेंगे छः, पीलीभीत, बुलंदशहर, बिजनौर, कानपुर देहात, ललितपुर, कुशीनगर और सुल्तानपुर, ठीक है। इसके बाद अब देखो तेलंगाना के कॉलेजेस है, तेलंगाना के आपके एक दो तीन चार, चार मेडिकल कॉलेजेस हैं तेलंगाना में। इसके अलावा राजस्थान में झुंझुनू, ठीक है, ये नया मेडिकल कॉलेज है। इसके अलावा राजस्थान में पिछले साल पांच मेडिकल कॉलेजेस आए थे, अभी राजस्थान में और कॉलेजेस ऐड होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। बात कर लें उसके बाद मध्य प्रदेश में तो तीन मेडिकल कॉलेजेस आए, पांच आने वाले थे, तीन आए हैं, हो सकता है बाकी के दो और ऐड हो जाएं। तो पहले तो आपने ये देख लिया कि सेवनटीन मेडिकल कॉलेजेस ऐड हुए हैं, मोस्ट ऑफ देम है हंड्रेड सीट्स, कुछ में फिफ्टी सीट्स हैं, सिर्फ दो कॉलेज में फिफ्टी सीट्स हैं, उसके अलावा सब में हंड्रेड सीट्स हैं, तो ये सीट्स इंक्रीज हुई हैं। अब इसके बाद ये देखो यहाँ पे हर एक मेडिकल कॉलेज के बारे में डिटेल है जो ऑल इंडिया कोटा में इस बार पार्टिसिपेट करेगा टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री और टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में। अब देखो डिटेल में समझने वाली बात यह है कि ये पहले डेटा हमने स्टेट वाइज इसको स्टेट वाइज बनाया है। और जैसे बात कर लें अगर झारखंड की, ठीक है, तो झारखंड में आप देखोगे, ठीक है, झारखंड में ये सारे मेडिकल कॉलेजेस हैं, ठीक है, ये सारे के सारे मेडिकल कॉलेजेस हैं। और यहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री और टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में कितनी सीट्स हुई हैं झारखंड में, झारखंड में टू फिफ्टी सेवन थी, इस बार भी टू फिफ्टी सेवन सीट्स ही हैं। तो झारखंड में कोई इंक्रीज नहीं हुआ है सीट्स में।
यहाँ पे आपको दिखेगा एनए इन फर्स्ट राउंड। इसका मतलब क्या है, जैसे कुछ कॉलेजेस में आप देखोगे हमने यहाँ पे लिखा हुआ है एनए इन फर्स्ट राउंड, ठीक है, और यहाँ पे लिखा हुआ है एनए नॉट अवेलेबल। अब ये जो सियोनी है मध्य प्रदेश में, ये पिछले साल मेडिकल कॉलेज 2023 में नहीं था, इस बार ये मेडिकल कॉलेज जो है 2024 की काउंसलिंग में है। वैसे ही आपका सुंदरलाल पटवा गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, ये आपका पिछले साल नहीं था, इस साल ऐड हो गया है। मध्य प्रदेश में ये आपका नीमुच, ठीक है, नहीं था, ऐड हो गया है। इसके बाद फिर बात कर लें तो ये आपका गोकुलदास तेजपाल हॉस्पिटल प्रेमिसेस, ठीक है, ये भी पिछले साल नहीं था, ऐड हो गया है। तो जिनमें भी एनए लिखा हुआ है, इसका मतलब ये कॉलेजेस इस साल ऐड हो रहे हैं पहली बार, ठीक है। जगतियल में एक और एक और मेडिकल कॉलेज खुली, रीनेम्ड एज, अच्छा जगती, ठीक है, अच्छा ठीक। तो ये आ, एक और आपका जयपुर में, ठीक है, उड़ीसा में एक नया मेडिकल कॉलेज जो पिछले साल नहीं था, इस साल ऐड हो गया। तो एनए मतलब जो कॉलेज इस बार ऐड हुए हैं। और एनए इन फर्स्ट राउंड का क्या मतलब है, इसका मतलब ये वो मेडिकल कॉलेजेस हैं जो 2023 में ही ऐड हुए थे, लेकिन वो MCC all India quota counselling के फर्स्ट राउंड में नहीं थे, यानी राउंड टू या राउंड थ्री में ऐड हुए थे। अब जो डाटा का कंपैरिजन हमने किया है सीट मैट्रिक्स का, ऐसा नहीं कि ऑल इंडिया के लास्ट राउंड की सीट मैट्रिक्स, ठीक है, एमसीसी की, क्योंकि उसमें सीट्स कम होती हैं, इस बात को समझना, सीट्स कम होते जाती है, जो जो अलॉट होते जाती हैं वो सीट्स कम होते जाती हैं, कॉलेजेस बढ़ते हैं जरूर, लेकिन सीट्स का नंबर कम होता है। तो कंपैरिजन के लिए बेस्ट डाटा यही होता है कि हम पिछले साल 2023 के ऑल इंडिया के फर्स्ट राउंड की सीट मैट्रिक्स को 2024 के ऑल इंडिया के फर्स्ट राउंड की सीट मैट्रिक्स के साथ कंपेयर करें। तो ये medical college Bundi medical college ये फर्स्ट राउंड में अवेलेबल नहीं था, लेकिन उसके बाद ये राउंड टू में ऐड हुआ था राजस्थान में, जैसा मैंने बताया हनुमानगढ़ भी फर्स्ट राउंड में नहीं था लेकिन बाद में ऐड हुआ। और यहाँ पे अगर एनए लिखा हुआ है झुंझुनू राजस्थान, तो ये कॉलेज पिछले साल था ही नहीं, ये सिर्फ 2024 में ऐड हुआ है। तो कुछ ऐसे कॉलेजेस भी आपको दिखेंगे राजस्थान के, जैसे दो मेडिकल कॉलेज मैंने बताए, तो ये दोनों मेडिकल कॉलेज 2023 में ही स्टार्ट हुए थे। इसके अलावा कुछ मेडिकल कॉलेजेस मैं आपको दिखाऊंगा जो खास हैं, जो कि पहले से बहुत पुराने मेडिकल कॉलेजेस हैं, लेकिन वो ऑल इंडिया के फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में नहीं आए थे। उत्तर प्रदेश में ऐसे दो मेडिकल कॉलेज थे, टोटल उत्तर प्रदेश में 31 मेडिकल कॉलेजेस हैं। 2021 से ही 13 मेडिकल कॉलेजेस हैं, 22 में भी, सॉरी 31, 21 में भी 31 मेडिकल कॉलेजेस थे टोटल, 22 में भी 31 और 23 में भी 31 मेडिकल कॉलेजेस थे उत्तर प्रदेश में। लेकिन एमसीसी ऑल इंडिया कोटा के फर्स्ट राउंड में उत्तर प्रदेश के दो कॉलेजेस राउंड वन में अप्रूव नहीं हुए थे। कौन कौन से दो कॉलेजेस थे? एक आपका जीएमसी बहराइच था और दूसरा आपका था जीएमसी जालौन, ये रहा राजकीय मेडिकल कॉलेज जालौन। ये दोनों मेडिकल कॉलेज उत्तर प्रदेश में बहुत पुराने मेडिकल कॉलेजेस है। जालौन तो 2014-13 का है और बहराइच आपका 2019 का है। फिर भी ये college round one of MCC counselling में नहीं थे, बाद में ऐड हुए थे।
तो डेटा को इस तरह से आप अगर देखोगे तो इतना कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से मैं डेटा प्रिपेयर करके हमारी टीम आशुतोष सर मैं, हम लोगों ने मिलकर इस चीज़ को प्रिपेयर किया है। और सिर्फ फालतू का डाटा एनालिसिस मैं यहाँ पे करने नहीं आता हूँ। मेरी कोशिश रहती है कि जब मैं कुछ भी लेके आऊँ, प्रेजेंट करूँ, अगर डाटा की बात कर रहे हैं, कॉलेजेस के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो तो जितनी मुझे पता है मैं वो बताने की कोशिश करता हूँ, बट जब हम डाटा को प्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं तो ऐसा डाटा जो सच में आपके काम का हो, फालतू का डाटा लेकर एक्सेल शीट में घुमाने से कोई मतलब नहीं होता है। तो आप यहाँ पे देखोगे ये medical colleges all India quota counselling के फर्स्ट राउंड में नहीं थे और फिर ये बाद में ऐड हुए थे, जबकि ये पुराने मेडिकल कॉलेजेस हैं। तो अब अगर हम नीचे आ जाते हैं सीधे और ऑल इंडिया के राउंड वन 2023 की सीट मैट्रिक्स और 2024 की सीट मैट्रिक्स को कंपेयर करें, टोटल सीट्स, ठीक है, टोटल सीट्स मतलब इसमें हम कोई वो नहीं देख रहे हैं, कैटेगरी वगैरह कुछ नहीं देख रहे हैं। टोटल एमबीबीएस सीट्स की बात करें, ऑल इंडिया कोटा काउंसलिंग में पिछले साल 10,137 सीट्स थी, इस बार 10,469 सीट्स हैं, 10,137 और 10,469। अभी बेटा ये और इंक्रीज होगा, ठीक है, अभी और मेडिकल कॉलेजेस आएंगे, ऐड होगा, ये इंक्रीज होगा, ये टोटल नंबर। सीट्स का नंबर डिक्रीज होगा क्योंकि राउंड वन में जिन बच्चों ने ज्वाइन कर लिया तो राउंड टू की सीट मैट्रिक्स में वो सीट्स कम हो जाएंगी, बट कॉलेजेस इंक्रीज होंगे, ठीक है। तो ओवरऑल सीट्स का इंक्रीमेंट होगा लेकिन सीट मैट्रिक्स में वो चीज कम हो जाएगी। तो इस प्रोसेस की वजह से मैंने सिर्फ राउंड वन और राउंड, राउंड वन 2023 और राउंड वन 2024 के सीट मैट्रिक्स को कंपेयर किया। तो ये पहले पूरा डाटा कॉलेज वाइज हमने प्रिपेयर किया, फिर इसकी मदद से हमने इसको, आ, ये कॉलेजेस तो पूरे के पूरे आपके जो 17 मेडिकल कॉलेजेस न्यू हैं ये वो सारे कॉलेजेस हैं, और इसके बाद फिर हमने इसको स्टेट वाइज बनाया है, ठीक है। अब स्टेट में पहले हमने इसको किया है इसके बेसिस पर, स्टेट्स के बेसिस पर। ऑल इंडिया में 15% जिन कॉलेजेस में सीट्स आती है उनमें पिछले साल 349 सीट्स थे फर्स्ट राउंड में, इस साल ये 373 कॉलेजेस हैं, सीट्स नहीं कॉलेजेस, 349 कॉलेजेस थे फर्स्ट राउंड में, इस बार ये 373 कॉलेजेस हैं फर्स्ट राउंड में 2024 के। अब यहीं पर अगर जनरल की सीट्स बात कर लें, 2023 के फर्स्ट राउंड में थी 2939 और इस बार ये है 3053। ईडब्ल्यूएस की बात कर लें तो 723 था, 752 हो गया। ओबीसी की बात कर ले तो 1955 था और 2029 हो गया। एससी में सीट्स थी 1089 और 1127 हो गया है। एसटी में 542 सीट्स थी और 564 सीट्स हो गई। अब टोटल यहाँ पे क्या है, 7624 सीट्स थी ओपन 15% सीट्स में 7623 ऑल इंडिया के फर्स्ट राउंड में 2023 और ऑल इंडिया के फर्स्ट राउंड में ये हो गया इस बार 7918। अब ये सिर्फ स्टेट के कॉलेजेस का है, ठीक है, स्टेट वाइज भी पूरा डाटा हमने लिख दिया है। अब इसके बाद और नीचे आओगे, अब ये ओपन सीट्स है बच्चा, ठीक है, ओपन सीट्स है, तो ओपन सीट्स में कोई भी इंक्रीमेंट कॉलेजेस के, देखो कॉलेजेस में कोई इंक्रीमेंट नहीं हुआ है, मतलब 24 मेडिकल कॉलेज थे जिनकी 100% seats all India quota counselling से फिल होती हैं, इस बार भी 24 मेडिकल कॉलेजेस ही हैं। तो ऑल इंडिया में जो ओपन कैटेगरी की सीट्स हैं उनमें कोई भी इंक्रीमेंट नहीं हुआ है कॉलेजेस का, लेकिन सीट्स में जरूर इंक्रीज हुआ है।
सीट्स में जरूर आपको फर्क दिखेगा। टोटल 2513 पिछले साल थी, इस बार 2551, मतलब कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जिनमें सीट्स बढ़ी हैं इन कॉलेजेस में। अब ये एम्स हैं, पेरिफेरल एम्स में कुछ में सीट्स बढ़ी होगी, कौन कौन से एम्स हैं उसके बारे में अलग से मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। अभी जितना डाटा हमने सॉर्ट किया उसके बेसिस पर आपको मैं कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से समझाने की आ, कोशिश कर रहा हूँ। और इसके अलावा इसमें आपके सेंट्रल के इंस्टीट्यूट्स यानी B H U, A M U, JIPMER, इन सब की ओपन सीट्स जो होंगी वो यहाँ पे मेंशन है। टोटल अब देख लो फिर से वही 10,137 और 10,469। अब ये दोनों डाटा अलग बना था और जब ये चीजें मैच कर जाती हैं, जब टोटल नंबर मैच कर जाता है इसका और इसका, देन क्लैरिटी आ जाती है कि डाटा जो है वो एकदम सही है, कोई भी फालतू की बात नहीं। शॉर्ट एंड क्रिस्प इन्फॉर्मेशन, कितनी सीट्स थी MCC फर्स्ट राउंड काउंसलिंग 2023 में और इस बार इतनी सीट्स हैं MCC all India quota counselling 2024 first round में। ये कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से आप इस तरह से एनालिसिस कर सकते हो, क्योंकि आप ऑल इंडिया के राउंड थ्री में टोटल सीट्स को जोड़ के ऑल इंडिया के फर्स्ट राउंड से कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि अभी यहाँ पे सीट्स इंक्रीमेंट होनी है बच्चा, उसके लिए परेशान मत हो, ठीक है। तो ये है टोटल एनालिसिस सीट मैट्रिक्स का एमसीसी ऑल इंडिया कोटा के फर्स्ट राउंड के लिए। कट ऑफ के लिए जो मैंने बोला था वही सेम चीजें रहेंगी। जनरल और ओबीसी 24,500 तक एकदम सेफ है, 25,000 और 25,500 तक वाले स्टूडेंट्स को भी हो सकता है कॉलेजेस अलॉट हो जाएं, क्योंकि स्ट्रे वैकेंसी राउंड में इस बार बहुत मेजर चेंजेस आए रूल्स के कि अगले साल नीट में पार्टिसिपेट ही नहीं करोगे अगर सीट अलॉट हो जाता है, ज्वाइन नहीं करते हो तो। तो इस वजह से हो सकता है कि थोड़ा सा और डाउन शिफ्ट हमें दिखाई दे। ईडब्ल्यूएस के लिए मैंने बताया है कि 26,500 तक सेफ है, 27,000 तक भी जा सकता है या 27,500 तक भी जा सकता है। अभी और कॉलेजेस ऐड होंगे। As far as Uttar Pradesh medical colleges are concern, 6 colleges are remaining and 2 medical colleges are 50 seats, all of them will have 100 seats. तो उत्तर प्रदेश में 1300 सीट्स इंक्रीज होंगी, that is definite for sure. Information अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना। शॉर्ट एंड क्रिस्प में मैंने समझाने की कोशिश किया। पीडीएफ कहाँ पे अवेलेबल है? NEET SHASTRA के ऐप पे अवेलेबल है। जिन स्टूडेंट्स ने डाटा ऑलरेडी बाई किया हुआ है उनको ये चीज़ ऐप में अपडेट हो गई है, वहां पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी, मतलब आपको कुछ नहीं करना है जिनको ये डाटा चाहिए। और इसके अलावा ऑल इंडिया कोटा काउंसलिंग का state wise, college wise, fees, rank analysis, हर एक चीज़ NEET SHASTRA ऐप डाउनलोड करो, वन प्लेस है, डाटा वहां से बाई कर सकते हो और इस तरह का प्रेजेंटेबल डाटा मिलेगा जो आपके लिए ज़रूरी है, जिसको आप समझ सकते हो। बहुत क्लियरली मेंशन रहता है किस तरह से आप इसको देखोगे, ठीक है। यहाँ पे पूरे कॉलेजेस, तो सिर्फ सीट मैट्रिक्स की तीन एनालिसिस की पीडीएफ मिल रही है जिसमें आप क्लियरली समझ सकते हो कि किस तरह से सीट्स का इंक्रीमेंट हुआ है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो डेफिनेटली लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much. मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ।